अस्सलाम वालेकुम भैया, देश Shahrukh भाई भाई कैसे हैं आप लोग? ठीक है। तो भाई मेरी स्क्रीन के ऊपर दो बंदों को आप देख सकते हैं, स्काई को, suryakumar yadav को और shivam dube को। तो बेसिकली इनकी पार्टनरशिप की वजह से ही आज जो है इंडिया जीती है और इंडिया की थ्री इन अ रो की जो स्ट्रीक है वो चल रही है, वो अनबीटन है इस वर्ल्ड कप के अंदर भी। तो भाई अभी चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली अगर बात करें इंडिया की परफॉर्मेंस की, तो भाई वो तीनों मैचों में बहुत ज़बरदस्त रही है, स्पेशली इस पिच के हिसाब से जो दो मैचेस हुए हैं। बॉलिंग के उसमें अगर हम लोग देखें तो पिछले मैच में बुमराह ने परफॉर्म किया और इस मैच में arshdeep singh ने परफॉर्म किया। फोर विकेटें ली, वो भी नाइन रन देखे यार, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है उनकी। और हार्दिक पांड्या की भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है, उन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। तो आगे अगर हम लोग डिस्कस करें बैटिंग के ऊपर, तो बैटिंग के ऊपर यार सबसे ज़्यादा
saurabh netravalkar.
जो है उन्होंने मतलब लास्ट उसमें भी अच्छा परफॉर्म किया था, ठीक है, सुपर ओवर में भी अच्छा परफॉर्म किया था और मतलब इस मैच में भी उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया यूएसए की तरफ से। यूएसए की बॉलिंग को स्ट्रॉन्ग किया उन्होंने, दो विकेटें ली, स्पेशली जो सबसे बड़ी विकेट ली उन्होंने virat kohli की ली, वो भी जीरो रन पे, एक डक के ऊपर virat kohli को आउट किया है यार। और ऊपर से एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वो, मुझे भी इस वजह से ज़्यादा खुशी हो रही है। मैं खुद भी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ कि भाई सॉफ्टवेयर इंजीनियर सिर्फ कोडिंग के अलावा बॉलिंग और बैटिंग भी कर सकता है, आप देख सकते हैं, क्रिकेट खेल सकता है, तो कोई खाली कोडिंग नहीं कर सकता, ठीक है। तो आगे चलें, अब इस चीज़ को हम लोग डिस्कस करते हैं कि इंडिया के मतलब इस जीत के बाद pakistan अलाइव है कि नहीं है। भाई श्योरली अलाइव है इस वर्ल्ड कप में pakistan. उन लोग का रन रेट इस वजह से इफेक्ट नहीं किया क्योंकि वो सुपर ओवर में मतलब जीती थी, तो उस मैच में जो है इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं किया था रन रेट। और मतलब ये जो लास्ट इंडिया से जो हारे हैं लास्ट मैच, वो भी बिल्कुल क्लोज में आगे छः रन से हारे हैं, तो इतना ज़्यादा इफेक्ट रन रेट के ऊपर नहीं पड़ा। अभी भी रन रेट pakistan का काफ़ी बेटर है, वेल और बेटर हो सकता था अगर कल का मैच वो फोर्टीन आवर्स में जीत जाते, जो कि नहीं जीत पाई, लेकिन फिर भी जीती है तो कम से कम ये है कि उनके चांसेस बढ़ गए हैं इधर। और मतलब इंडिया का यूएसए को हराना एक स्टेप अच्छा था हम लोग के लिए। और अभी आगे अगर हम लोग बात करें तो आयरलैंड को भी मतलब pakistan को हराना है, ठीक है। और उसके अलावा अभी अगर हम लोग बात करें आगे इंडिया के मैचेस की, तो वो कनाडा के साथ है और हम लोग का pakistan का आयरलैंड के साथ है और यूएसए का भी आयरलैंड के साथ है। लेकिन अगर मतलब यूएसए आयरलैंड से हार जाती है तो उनका रन रेट इवेंचुअली थोड़ा ड्रॉप हो जाएगा, और हम लोग अगर जीत जाते हैं आयरलैंड से तो हम लोग के फार बेटर चांसेस होंगे कि सुपर एट में क्वालिफाई करने के, और मतलब नेक्स्ट वर्ल्ड कप में फिर हम लोग को क्वालिफायर नहीं खेलना पड़ेगा। एक चीज़ ये हम लोग की बच जाएगी। और इवेंचुअली pakistan भाई होप करते हैं कि जैसी उन्होंने कल क्रिकेट खेली है, ये पिच जो है बिल्कुल मतलब जिस तरीके से आपने देखा कि इधर प्रीवियसली भी जो साउथ अफ्रीका के मैचेस हुए उसमें भी कम लो ही स्कोर था नीदरलैंड और साउथ अफ्रीका के उसके, और मतलब इंडिया का भी आपने देखा जैसे कि एक सौ उन्नीस पे ऑल आउट हो गई थी, तो यही स्कोर चल रहा है हंड्रेड ट्वेंटी हंड्रेड थर्टी, कोई ऐसे रन ज़्यादा बड़े नहीं बन पाए। तो इवेंचुअली ये मतलब लास्ट मैच था न्यूयॉर्क के अंदर, अब जो सारे मैचेस होंगे वो अलग जगहों पे होंगे, तो देखते हैं अब क्या होता है। तो लेकिन आगे अभी फार बेटर ये चांसेस है कि pakistan सर्वाइव कर सकते हैं, और होपफुली भाई इंशाल्लाह pakistan क्वालिफाई करेगा सुपर एट के लिए। तो होप अपनी अलाइव रखें और इंशाल्लाह होप करते रहें। और भाई इंडिया ने जो जैसी डोमिनेंट परफॉर्मेंस रखी हुई है अभी, तो वो आगे जाके सुपर एट में क्वालिफाई करने के बाद भी पूरे चांसेस लग रहे हैं कि वो सेमीफाइनल तक जाएगी। तो देखते हैं कि दूसरी टीम शायद हमारी ही हो जो क्वालिफाई करे सुपर एट के लिए इस ग्रुप ए में। तो इंशाल्लाह दुआ करते हैं। तो मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।